Hey guys, welcome to Vee J Classes. My name is Vijay Dasani. आज इस वीडियो लेसन में आपके साथ matters in our surroundings class ninth का केमिस्ट्री का फर्स्ट चैप्टर का पार्ट 5th discuss करने जा रहा हूँ, जो कि आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और इसके 4 पार्ट ऑलरेडी अपलोडेड हैं और उनकी पीडीएफ आप नोट्स उससे बना सकते हैं। तो आइए स्टार्ट करते हैं। देखिए, लास्ट लेसन में हमने पढ़ा था इफेक्ट ऑफ टेम्परेचर, कि हम टेम्परेचर बढ़ा के कम करके कैसे हम एक स्टेट मैटर की स्टेट चेंज कर सकते हैं। ओके, और मैंने आपको लेटेंट हीट के बारे में कुछ बताया था और डिफरेंट स्केल्स ऑफ टेम्परेचर बताया था। अब ऑलमोस्ट ये सेकेंड लास्ट वीडियो होगा, इसके बाद एक एनसीईआरटीज के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, बाकी इसमें थ्योरी पूरी चैप्टर की कॉन्सेप्ट पूरा खत्म है। ओके, तो ये लास्ट वीडियो आप समझो एक तरीके से कॉन्सेप्ट का। तो इफेक्ट ऑफ PRESSURE, अगर हम PRESSURE के बारे में पढ़ें कि अगर हम PRESSURE को देखो, पहले हिंदी में क्या बोलते हैं, दाब। PRESSURE मतलब होता है दाब, और ये कुछ नहीं होता, ये भी एक फोर्स है, एक बल है एक तरीके का। ओके, कि अगर हम एक मैटर पे PRESSURE बढ़ा दें या कम कर दें तो उस पर क्या इफेक्ट होगा। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है कि PRESSURE अगर आप इंक्रीज करते हो, डिक्रीज करते हो तो मैटर की स्टेट चेंज होगी, मैटर की स्टेट चेंज होगी। और जनरली ये हम गैसेस के साथ करते हैं अपने नॉर्मल लाइफ में, कि हम गैस को PRESSURE में लाते हैं तो उसके संग क्या होता है ये अभी हम बताते हैं, देखते हैं क्या होता है। तो ये आपके पास एक डायग्राम है, आप ये और देख लो, ठीक है। आपने पिस्टन, एक आप सीरिंज समझ लो उसे या फिर सिलेंडर समझ लो, सेम एग्जाम्पल है, ठीक है। इसमें अगर आपने गैस डाली और उसको आप PRESSURE दोगे तो आपको पता है गैस के पार्टिकल कैसे होते हैं, दूर दूर होते हैं, वीक अट्रैक्शन फोर्स होता है, ठीक है, और दूर दूर होते हैं, लेस लूजली पैक्ड होते हैं। तो अगर आप इन पे PRESSURE डालोगे, अगर आप इन पे PRESSURE डालोगे, इनको दबाने की कोशिश करोगे तो ये पास आ जाएंगे, ये पास आ जाएंगे, और इतने पास आप ला सकते हो इन्हें कि आप इन्हें सॉलिड भी बना सकते हो, आप इन्हें लिक्विड भी बना सकते हो, ठीक है। तो ये हम गैसेस के संग ज़्यादातर एक्सपेरिमेंट करते हैं। और ये और बता दूं, अगर आप टेम्परेचर और कम कर देते हो, टेम्परेचर और कम कर देते हो तो और बढ़िया बात हो जाती है। इसका मैं ग्राफ भी आपको बना के बताऊंगा। ओके, तो देखिए, applying pressure and reducing temperature can liquefy gas, ठीक है। बहुत इसका क्लासिकल एग्जांपल है एलपीजी, ठीक है, लिक्विड पेट्रोलियम गैस जो हम डेली लाइफ में यूज करते हैं। आपने क्या करा, एक गैस को, एक गैस को, ये गैस कौन सी है इससे आपको अभी लेना देना नहीं है, ये सिलेंडर है, ठीक है, प्रोपेन ब्यूटेन यूज की जाती है इसमें। ये एक सिलेंडर है, आपने इस गैस को क्या किया, इसके अंदर फिल करा, तो गैस अच्छे खासे उसके मॉलिक्यूल्स, उसके पार्टिकल्स दूर दूर थे, आपने उसको PRESSURE में डाल दिया, ठीक है। अब ये टाइट पैक करने की आपने कोशिश करी, और टाइट पैक आपने करी तो ये गैस बन गई लिक्विड। क्या बन गई? लिक्विड, क्योंकि अब इसके पार्टिकल गैसियस, गैस के जो मैटर में होते हैं वैसे नहीं है, अब पास पास आ चुके हैं जैसे लिक्विड में होते हैं। और आप इस लिक्विड के पार्टिकल्स को, क्योंकि अब ये लिक्विड है, इसको और अगर आप प्रेशराइज करते और बल डालते तो हो सकता था ये सॉलिड बन जाता, ठीक है। तो ये हुआ क्या, कभी भी आप अपने गैस के सिलेंडर को, जो आपके यहाँ एलपीजी है उसके सिलेंडर को आप हिला के देखोगे तो लिक्विड पानी की आवाज़ आएगी, ठीक है, हिलने की लिक्विड की आवाज़ आएगी, वो गैस नहीं। पर जैसे ही जैसे ही आप इसमें नॉब जो स्टोव में आपने लगा रखी है वो ओपन करोगे, ठीक है, गैस फिर से बाहर आएगी और गैस के रूप में बाहर आएगी, आप इसको लिट करोगे तो आपका फ्लेम जलने लगेगी। तो इसका एक तो ये एग्जांपल है, और एक ये आप पढ़ सकते हो, have you heard of solid carbon dioxide CO2। तो CO2 के बारे में भी आपने सुना होगा, जब हम एक PRESSURE से इसको फायर एक्सटिंग्विशर में डालते हैं, ठीक है, आप छोटा सा आपने देखा होगा, फायर एक्सटिंग्विशर में डालते हैं तो ये लिक्विड बन जाती है, और फिर जब हम इसे बाहर निकालते हैं, जब हम इसे बाहर निकालते हैं तो ये सॉलिड बन जाती है। क्या बन जाती है? सॉलिड बन जाती है। तभी इस सॉलिड को, सॉलिड CO2 को हमेशा क्या बोला जाता है? ड्राई आइस, सूखी बर्फ, सूखी बर्फ। ये होती बर्फ जैसी है, ठीक है, पर और ठंडी भी होती है, ये भी मैं बता दूं, होती बर्फ जैसी है, ठंडी भी होती है, पर ये हाथ को गीला नहीं करती, इसलिए हम इसे ड्राई आइस बोलते हैं। आप इसे अपने हाथ में रखे रहो, बिल्कुल बर्फ के क्यूब्स होते हैं, हाथ में आप इसे रखे रहो <clears throat> तो क्या होगा, ये एवेपोरेट कर जाएगी, ये डायरेक्ट क्या बन जाएगी, ये डायरेक्ट क्या बन जाएगी, गैस बन जाएगी बिना लिक्विड बने हुए, ठीक है। तो एक तो ये एग्जांपल है। It is stored under high pressure, इसको हम हाई PRESSURE में रखते हैं। Solid CO2 get converted directly into directly to gaseous state on decreasing the pressure to one atmosphere, ठीक है। आप वन एटमॉस्फेयर PRESSURE में इसे रखो, जैसे इससे बाहर आई है सॉलिड फॉर्म में आई <clears throat> और ये सॉलिड फॉर्म फिर से गैस बन जाएगी, ओके, और लिक्विड ये नहीं बनेगी इस बीच में। This is this uh, is the reason that solid carbon dioxide is also known as dry ice. और यही एक रीजन है कि इसको सॉलिड कार्बन डाइऑक्साइड को हम ड्राई आइस भी बोलते हैं, सूखी बर्फ भी बोलते हैं। इसके यूज बहुत डिफरेंट डिफरेंट है, ठीक है। धुआं क्रिएट करने का, आर्टिफिशियल स्मोक क्रिएट करने का भी एक बहुत अच्छा ये सोर्स होता है, ठीक है। आप कोई भी फायर एक्सटिंग्विशर लो जो CO2 से भरा हुआ है, उसको उसके नॉब के आगे आप एक कपड़ा रख लो और उसको आपके हाथ भी ग्लव्स में होने चाहिए, क्योंकि सीवियर बर्न, कोल्ड बर्न भी कर सकता है, ठीक है। आपके हाथ को बर्न, जैसे अगर हमारे हाथ में कुछ गर्म पानी पड़ जाए तो बर्न पड़ जाते हैं, ऐसे ही अगर बहुत ठंडा भी पड़ जाए तो भी बर्न पड़ जाता है, कोल्ड बर्न्स बोलते हैं उन्हें। तो अगर आप इन CO2 का जो फायर एक्सटिंग्विशर है उसको रखोगे और उसको पुश करोगे तो आपके हाथ में जो भी आएगा वो ड्राई आइस होगी, सूखी बर्फ होगी, ठीक है। वो ठंडी बहुत होगी, बहुत ठंडी होगी, पर गीली नहीं होगी, आपके हाथ को गीला नहीं करेगी। अब यहाँ पे एक टर्म आया वन एटमॉस्फेयर जो PRESSURE है वन एटमॉस्फेयर PRESSURE. अब ये क्या है, देखो हमारे पास, हमारे ऊपर 24 घंटे PRESSURE लग रहा है। किस चीज़ का PRESSURE लग रहा है? दाब लग रहा है। आपको पता है हमारा एटमॉस्फेयर है, जो हमारा जो एटमॉस्फेयर है इसमें लेयर है काफ़ी सारी, ठीक है, और इन लेयर में अलग-अलग गैसेस हैं। जो हमारे पास एयर है वो भी मिक्सचर ऑफ गैसेस ही है। और आपको ये भी पता है कि हमारी धरती, हमारी पृथ्वी, हमारी अर्थ सब सबको नीचे खींचने की कोशिश कर रही है। नीचे खींचने की कोशिश कर रही है मतलब एक ग्रेविटी, ग्रेविटी लगा रही है, आकर्षण है, एक सब चीज़ नीचे खिंच रही है, और ये खिंचना ही फोर्स होता है, ये खिंचना ही फोर्स होता है। और हम यहाँ पर खड़े हुए हैं, हम इधर ही रह रहे हैं, तो ये गैसेस सारी नीचे आने की कोशिश कर रही हैं। तो ये नीचे आने की कोशिश में हम लोगों पर PRESSURE लगा रही हैं, हम लोगों पर PRESSURE लगा रही हैं। और इस PRESSURE को जो हम एटमॉस्फेयर में रह रहे हैं, इस PRESSURE को हम क्या बोल रहे हैं, एटमॉस्फेरिक PRESSURE, क्योंकि हमारे, हमारे ऊपर जो PRESSURE लगाया जा रहा है वो एटमॉस्फेयर का है और किसी चीज़ का नहीं है। कोई बंदा हमें आके ऊपर से पुश नहीं कर रहा, हमारा एटमॉस्फेयर ही हमारे ऊपर PRESSURE लगा रहा है। एक तो ये चीज़। और इसकी कैलकुलेशन क्या है, इसकी कैलकुलेशन है one point zero one into ten to the power five, ठीक है। और इसको हम नापते हैं पास्कल्स में, पी ए लिख सकते हो आप, पास्कल, ठीक है। ब्लेस पास्कल करके एक मैथमेटिशियन थे, ब्लेस पास्कल, ठीक है, इनके सम्मान में ये रखी गई है, ब्लेस पास्कल, इन, इनके सम्मान में ये PRESSURE की यूनिट हमने पास्कल रखी गई है। और एक्चुअली में ये one zero one three five करके कुछ होता है ना, आगे एक और कोई वैल्यू होती है, उसको हम पॉइंट पॉइंट लगा के ये हम अप्रॉक्स वैल्यू ले लेते हैं one point zero one into ten to the power five pascal, ये होता है वन एटमॉस्फेयर PRESSURE. और अगर आप, अगर आप ऊपर की तरफ जाते हो, इसको मैं शॉर्ट में बता देता हूँ, अगर आप हाई एल्टीट्यूड्स पे जाते हो तो PRESSURE कम हो जाता है। एक बात आपको ध्यान रखनी है, अगर आप ऊपर चले जाओगे, जो शिमला में जो PRESSURE होगा वो कम होगा जहाँ पे मैं ग्राउंड लेवल पे या दिल्ली में रह रहा हूँ या आगरा में रह रहा हूँ उससे, ठीक है। ये कंपेयर आपको पता होना चाहिए कि अगर मैं ऊपर चला गया, अगर मैं एल्टीट्यूड जो जहाँ पे मैं रह रहा हूँ, दिल्ली में रह रहा हूँ, इससे मैं अगर ऊपर जा रहा हूँ तो PRESSURE कम होता है, ठीक है, बढ़ता नहीं है, कम होता है। और अगर धरती के मैं अंदर जा रहा हूँ तो PRESSURE बढ़ जाएगा। तो ये चीज़ आपको समझनी है, दो चीज़ है ना, ठीक है। और एक और चीज़ मैं आपको बताऊं, जैसे कि यहाँ पे अभी ये पढ़ेंगे हम, ये अगर मैं एक ग्राफ बनाऊं, ये चीज़ आपको बहुत ध्यान से समझनी है। अगर मैं एक ग्राफ बनाऊं और मैं यहाँ पे लिख दूं PRESSURE, ठीक है, और यहाँ लिख दूं टेम्परेचर, ठीक है, और यहाँ कहीं मैं एक पॉइंट मार्क करूँ, यहाँ कहीं, तो ये चीज़ एक स्टेट ऑफ मैटर क्या है कि वो लिक्विड है, गैस है या सॉलिड है, वो टेम्परेचर ही इकलौता डिसाइड नहीं करता, PRESSURE भी डिसाइड कर सकता है टेम्परेचर के साथ। तो अगर मैंने यहाँ मार्क करी तो देखो आप ये देखो टेम्परेचर कितना कम है, कम, मैंने ये चीज़ कम रखी है, और PRESSURE कितना हाई है, PRESSURE है हाई, टेम्परेचर है कम, तो ये एक बहुत अच्छा सॉलिड होगा, ठीक है, ये बहुत अच्छा सॉलिड होगा। और अगर मैं टेम्परेचर बढ़ा दूं, ठीक है, थोड़ा सा आप इसको समझने की कोशिश करना, अगर मैं टेम्परेचर बढ़ा दूं, लेट से यहाँ, यहाँ अगर मैं टेम्परेचर बढ़ा दूं, यहाँ पे देखो टेम्परेचर की वैल्यू ज़्यादा होगी पर PRESSURE है इधर कम, तो ये एक बहुत अच्छी गैस होगी, ठीक है, ये चीज़ आपको ध्यान रखनी है, ये एक बहुत अच्छी गैस होगी। और अगर मैं यहाँ पे कहीं एक पॉइंट मार्क करूँ, ठीक है, यहाँ पे एक मैं कोई पॉइंट मार्क करूँ तो ये एक लिक्विड होगा, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है कि PRESSURE भी ठीक ठीक, टेम्परेचर भी ठीक ठीक। इधर से मैं एक चीज़ आपको बताना चाह रहा हूँ, और एक पॉइंट ऐसा होगा, एक पॉइंट ऐसा आपके पास आएगा, एक पॉइंट ऐसा आपके पास आएगा कि <clears throat> इस पॉइंट के ग्राफ के इस पॉइंट के इधर सारे लिक्विड होंगे, ठीक है, और सॉरी सारे सॉलिड होंगे, इधर सारे लिक्विड होंगे और इधर सारी गैस होंगी। इधर से मैं एक चीज बताना चाह रहा हूँ, इधर एक पॉइंट आएगा, ट्रिपल पॉइंट हम जिसे बोलेंगे, ट्रिपल पॉइंट, ठीक है। ये चीज आपको सुन के शायद हैरानी हो, ट्रिपल पॉइंट एक ऐसा पॉइंट होगा, और वाटर के लिए मैं बता रहा हूँ, ठीक है, वाटर के लिए, ठीक है, कि इधर आपको वाटर मतलब लिक्विड भी दिखेगा, सॉलिड भी दिखेगा और आपको गैस भी दिखेगी, लिक्विड भी दिखेगा, यानी कि एक मैटर है, एक मैटर है आपके पास, वो तीनों स्टेट में एग्जिस्ट कर जाएगा। उस पॉइंट को हम ट्रिपल पॉइंट बोलेंगे, उस पॉइंट को हम ट्रिपल पॉइंट बोलेंगे। अब इधर से आपको एक बात समझनी है कि ट्रिपल पॉइंट वाटर का क्या होता है, एग्जाम के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है। उसमें टेम्परेचर कितना चाहिए तो ये भी आपको पता होना चाहिए, 273.16 केल्विन ये टेम्परेचर होता है, और उसके लिए PRESSURE कितना चाहिए, 611 पास्कल, ठीक है, पॉइंट्स में भी कुछ वैल्यू होती है, six point point six one one pascal, ठीक है। ये अगर टेम्परेचर और ये अगर PRESSURE आप प्रोवाइड करो तो आपको एक मैटर, एक मैटर आपको पानी लिक्विड भी दिख सकता है, सॉलिड भी दिख सकता है, गैस भी दिख सकता है, तीनों चीजें एक साथ दिख सकती हैं आपको, तो ये चीज आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। तो अब मैं इसे रब कर दे रहा हूँ, बस इतना ही था इसमें जानने लायक। अब EVAPORATION क्या होता है, हम लास्ट टॉपिक्स की तरफ बढ़ रहे हैं। EVAPORATION क्या होता है, तो देखो EVAPORATION की हिंदी पहले तो आपको पता होना चाहिए, हिंदी भी थोड़ा जान लिया करो तो आपको आसानी रहेगी समझने में। इसको वाष्पन बोलते हैं, ठीक है, वाष्पन। तो EVAPORATION की अगर मैं डेफिनेशन पढ़ूँ तो the phenomenon of change of a liquid into vapours at any temperature below its boiling point called evaporation, ठीक है। यानी कि आपने क्या करा, एक लिक्विड को गैस बना दिया, एक लिक्विड को गैस बना दिया, ठीक है, वेपर्स भी गैसियस फॉर्म में होते हैं, पर आपने खुद से कोई मेहनत नहीं करी, आपने कोई उसको बॉइलिंग पॉइंट तक जाने की, ले जाने की कोशिश नहीं करी, टेम्परेचर में आपने कोई चेंज नहीं करा। एक ग्लास है, उसको अगर मैं पानी भरकर रूम टेम्परेचर पे ऐसे ही छोड़ दूं, रूम टेम्परेचर मतलब 20 से 25 डिग्री सेल्सियस, तो अगर मैं कुछ साल बाद आऊं तो ये पानी एवेपोरेट हो चुका होगा, गायब हो चुका होगा, बिना किसी मेहनत के, बिना किसी मेहनत के। आप बोलोगे सर्दियां भी आएंगी, कुछ भी आए, ये एवेपोरेट हो जाएगा। EVAPORATION और बॉइलिंग का मतलब यही होता है। EVAPORATION मतलब इसके सरफेस से पार्टिकल्स उड़ उड़ के, उड़ उड़ के जाते रहें, उड़ उड़ के जाते रहें और गैस बनते रहें, वेपर्स बनते रहें। बॉइलिंग पॉइंट का मतलब, बॉइलिंग का मतलब ये है कि ये लिक्विड है, आप अंदर से कोई मॉल, अंदर से कोई पार्टिकल को इतना इसमें टेम्परेचर दो, इतना टेम्परेचर दो कि इसमें काइनेटिक एनर्जी इतनी बढ़ जाए कि अब ये लिक्विड की बॉडी छोड़कर निकलने की कोशिश करे। सरफेस से तो जाएंगे ही जाएंगे, पर ये अंदर से बुलबुला बन के निकलने की कोशिश करे। तो ये चीज़ है, इसको हम EVAPORATION बोलेंगे कि जो प्रोसेस एक तो बिलो बॉइलिंग पॉइंट के हो रही है, हमने बॉइलिंग पॉइंट नहीं पहुंचाया, ठीक है, अपने आप ही उसमें पानी उड़ रहा है, लिक्विड वेपर्स बन रहे हैं। अब इसको इफेक्ट करने वाले कुछ फैक्टर्स होते हैं कि इसको इन चारों फैक्टर के बढ़ जाने से, कम हो जाने से क्या-क्या होता है। तो पहले आपके पास टेम्परेचर है कि टेम्परेचर कम ज़्यादा होगा तो रेट ऑफ EVAPORATION क्या होगी, EVAPORATION कितना जल्दी होगा, कम होगा। एक है सरफेस एरिया, ठीक है, सरफेस एरिया, जिस सरफेस एरिया पे लिक्विड फैला है आ, उसमें इंक्रीमेंट होगा, डिक्रीमेंट होगा, तो रेट ऑफ EVAPORATION क्या होगी। तीसरा है ह्यूमिडिटी। ह्यूमिडिटी मतलब आर्द्रता। इसमें मतलब आपको ये समझ में आना चाहिए कि ह्यूमिडिटी का सीधा-सीधा मतलब है कि हवा में कितना पानी है, हवा में कितना मॉइस्चर है। हवा अपने अंदर वाटर वेपर्स लेके चलती है, ठीक है। इसको प्रूव भी आप कर सकते हो। एक ठंडा एक ग्लास रख दो पानी का, ठंडा ग्लास रखोगे, जब हवा इससे गर्म हवा, जो टेम्परेचर उसका ये समझ लो इस ग्लास से ज़्यादा है, इस ठंडे ग्लास के सरफेस से ज़्यादा है, जब इससे टकराएगी तो यहाँ पर ये क्या छोड़ देगी, यहाँ पर ये छोड़ देगी वाटर ड्रॉप्स। इसका मतलब ये वाटर ड्रॉप्स कहाँ से आए, ये हवा की वजह से आए हैं। और एक विंड स्पीड। तो ये चार चीज़ हमें पढ़नी है। वैसे तो एक पांचवा फैक्टर भी होता है कि एक कितना, एक मैटर वॉलेटाइल है तो उतना जल्दी होता है। जैसे मैं पेट्रोल फैला दूं, पानी फैला दूं तो पेट्रोल जल्दी उड़ जाएगा। खैर ये हमारे सिलेबस में नहीं है। तो चार चीज़ें हमें यहाँ से पढ़नी है। टेम्परेचर, तो ये बात तो आपको पता है, when the temperature increases the rate of evaporation also increases। जब टेम्परेचर बढ़ेगा तो रेट ऑफ EVAPORATION बिल्कुल बढ़ेगा, ठीक है। क्यों बढ़ेगा? क्योंकि काइनेटिक एनर्जी ऑफ पार्टिकल्स बढ़ जाएगी तो लिक्विड जल्दी जल्दी अब वेपर्स बनने की कोशिश करेगा, ठीक है। अगर मैं एक 20 डिग्री सेल्सियस पे उतने सरफेस एरिया पे एक ग्लास पानी फैला दूं उतना ही, और अगर मैं 30 डिग्री सेल्सियस पे उतने सरफेस एरिया पे एक ग्लास पानी फैला दूं उतने ही, सेम चीज़, सेम पानी, सेम वॉल्यूम, सेम सब कुछ, तो ये 30 डिग्री वाला जल्दी जल्दी वेपर्स बनेगा रादर देन 20 डिग्री वाले से, क्योंकि टेम्परेचर इफेक्ट करता है, ठीक है। एक तो ये चीज़। दूसरी चीज़ हमारे पास क्या है, surface area of liquid. Surface area of liquid, इसको आप दो तरीके से समझ सकते हो कि जैसे एक जो ग्लास में एक लीटर पानी अगर आप भर दो, कोई एक बड़ा सा ग्लास है, वो इतनी जल्दी इवेपोरेट नहीं करेगा क्योंकि सरफेस एरिया आपने उसे कम दिया है, और वही एक लीटर पानी अगर आप फर्श पे फैला दो तो वो जल्दी जल्दी इवेपोरेट कर जाएगा, ठीक है। एक चीज़ ये भी आपको समझनी है कि अगर इसका एग्जाम्पल ये भी हो सकता है कि अगर आप कप में, ठीक है, कप में अगर आप चाय पी रहे हो तो वो आपको ज़्यादा गर्म लगेगी, और अगर आप उसको सॉसर में यानी कि प्लेट में अगर फैला के पियो, ठीक है, फैला के पियो तो वो आपको आ, कम गर्म लगेगी, क्योंकि इस वक्त इस बार क्या हो गया कि सरफेस एरिया बढ़ गया, सरफेस एरिया बढ़ गया तो जो इसकी लेटेंट हीट है, जो इसके अंदर हीट है, वो EVAPORATION के थ्रू वेपर्स बनते जा रहे हैं, और EVAPORATION अपने संग संग हीट भी लेकर उड़ता है और COOLING EFFECT डालता है, ठीक है। तो ये चीज़ जल्दी ठंडी होगी और कप वाली कम ठंडी होगी, ठीक है, कप वाली ज़्यादा गर्म होगी और सॉसर वाली आ, कम गर्म होगी, ठीक है, ये आपको समझना है। तो rate of evaporation increases on the increase on the surface area of the liquid, ठीक है। ह्यूमिडिटी, ह्यूमिडिटी के संग क्या है, when humidity of air is low, अगर ह्यूमिडिटी कम हो गई, ठीक है, the rate of evaporation is high. तो एक ये पॉइंट ऐसा है जो इनवर्सली प्रोपोर्शनल है, अगर ह्यूमिडिटी आपने बढ़ा दी तो रेट ऑफ EVAPORATION कम, ह्यूमिडिटी कम कर दी तो रेट ऑफ EVAPORATION ज़्यादा। ह्यूमिडिटी का मतलब क्या है, हवा में पानी होना, हवा में कितना पानी है, अगर हवा में पहले से ही पानी है, हवा में पहले से ही पानी है, तो अगर मान लो जैसे एक एग्जांपल ले लो, आपने कपड़े सुखाने के लिए रखे, ठीक है, आपने कपड़े सुखाने के लिए रखे, तो इस पे अगर ऐसी हवा लगे जिसमें ह्यूमिडिटी यानी कि जिसमें वाटर वेपर कम है, तो ये कपड़ा जल्दी सूखेगा, और जल्दी सूखना मतलब EVAPORATION बढ़ेगा। तो हवा में पानी, हवा में ह्यूमिडिटी कम होना, ह्यूमिडिटी कम होना तो रेट ऑफ EVAPORATION का ज़्यादा होना, ठीक है, ये आपको समझना है। और अगर हवा में ह्यूमिडिटी ज़्यादा होना तो EVAPORATION कम होना, EVAPORATION रेट ऑफ EVAPORATION होगा एवेपोरेट तब भी वो सूखना तो उसने है ही, ठीक है, पर रेट ऑफ EVAPORATION कितना जल्दी सूख रहा है उसकी हम बात कर रहे हैं, ठीक है। और यही हमारा डेजर्ट कूलर, जो हमारे घर में कूलर्स होते हैं, ठीक है, एसी और कूलर, कूलर जो होते हैं उस पर ये ह्यूमिडिटी वाला कॉन्सेप्ट लगता है कि गर्मियों के दिनों में जब बहुत ज़्यादा गर्मी होती है, टेम्परेचर बहुत ज़्यादा होता है, ठीक है, तो डेजर्ट कूलर बहुत अच्छा काम क्यों करता है, ठीक है। जब टेम्परेचर कम होता है, नमी के दिन होते हैं, बारिश के दिन होते हैं, तो कूलर चिप चिप करता है। तो ये चीज़ आपको समझनी है, ह्यूमिडिटी के चक्कर में होता है। जब हम आ, उसको ज़्यादा टेम्परेचर में, जब मान लो बहुत गर्मी पड़ रही है, टेम्परेचर बहुत ज़्यादा है, तो ह्यूमिडिटी कम होगी, ठीक है, क्योंकि वाटर जो एयर में जो पानी है, एयर में वाटर है, वो ज़्यादा टेम्परेचर के चक्कर में लूज होता है, ठीक है। इसलिए, इसलिए क्या होगा कि डेजर्ट कूलर जो हम कूलर चलाएंगे वो ज़्यादा तेज, मतलब ज़्यादा कूलिंग कर पाएगा। विंड स्पीड, विंड स्पीड क्या है कि हवा कितनी तेज चल रही है, ठीक है, कितनी तेज हवा चल रही है। अगर हवा की स्पीड बढ़ गई, rate of evaporation increase with the increase in the speed, wind speed, ठीक है, तो EVAPORATION भी बढ़ जाएगा, हवा की स्पीड कम तो EVAPORATION भी कम, ठीक है, डायरेक्टली प्रोपोर्शनल है, है ना। अब ये लास्ट टॉपिक है हमारा, COOLING EFFECT ऑफ EVAPORATION, ठीक है। EVAPORATION का COOLING EFFECT क्या है, तो ये बात आपको बस ध्यान रखनी है कि EVAPORATION हमेशा कूलिंग करता है, हमेशा कूलिंग करता है। क्यों करता है कि जब भी लिक्विड, देखो इवेपोरेट क्या हो रहा है, लिक्विड ही हो रहा है। जब भी लिक्विड इवेपोरेट होता है तो जिस सरफेस पे ये पड़ा हुआ है, हम किसके ठंडे होने की बात कर रहे हैं, इस लिक्विड के ठंडे होने की बात नहीं कर रहे, जिस सरफेस पे ये पड़ा है उसके ठंडे होने की बात कर रहे हैं। तो जब भी ये लिक्विड एवेपोरेट होगा, जब भी ये लिक्विड वेपर्स बनने की कोशिश करेगा, तो ये लेटेंट हीट, जो छुपी हुई ऊष्मा है, जो छुपी गुप्त ऊष्मा है, जो गुप्त हीट है, उसको लेकर उड़ेगा सरफेस से, ठीक है। और जब हीट लेकर उड़ेगा, जब ये गर्म, मतलब ये समझ लो आप कि कोई सरफेस अगर गर्म है, उस पर आप पानी डालो तो वो पानी इवेपोरेट होगा, वेपर्स बनेगा, तो वो उस सरफेस की गर्मी लेकर उठेगा, और गर्मी लेकर उठेगा तो उसको कूल करने की कोशिश करेगा, वो ठंडा होगा, ठीक है। जैसे कि आपके पास एक तवा है, आपके पास एक तवा है, ये गर्म है, आप इस पे पानी की बूंदें जैसी डालोगे तो ये फटाफट से भाप बन के उड़ जाएंगी। तो ये किसको ठंडा कर रही हैं, इस तवे को ठंडा कर रही हैं। आप डालते जाओ डालते जाओ, तवा अल्टीमेटली ठंडा हो ही जाएगा। तो अब हम इसे पढ़ते हैं। In open vessel the liquid keeps on evaporating, ठीक है। एक ओपन वेसल में आपको पता है EVAPORATION हमेशा होता ही रहता है। The particles of the liquid absorb energy from the surrounding to regain the energy lost during the evaporation, ठीक है। तो जो लिक्विड के पार्टिकल्स होते हैं, इस प्रॉपर्टी किसकी है, इस लिक्विड की, जो लिक्विड के पार्टिकल्स होते हैं जिस पे पड़े हैं वहां से हीट एनर्जी को एब्जॉर्ब करते हैं, एब्जॉर्ब करने के बाद ये उड़ते हैं। This absorption of energy from the surrounding make the surroundings cool, cold, ठीक है, या कूल। तो ये एब्जॉर्प्शन ऑफ एनर्जी जो हो रहा है ये सराउंडिंग्स को क्या करता है, ठंडा करता है। What happens when you pour some acetone, यानी कि नेल रिमूवर, या फिर आप पेट्रोल भी रख सकते हैं, ऑन your palm. अगर आप अपने पाम पे पेट्रोल डालो या फिर नेल पॉलिश रिमूवर डालो तो होगा क्या, आपको ठंडा ठंडा लगता है। ये ठंडा ठंडा इसलिए लग रहा है क्योंकि जो, जो आपने डाला है, आपने जो पेट्रोल डाला है या नेल रिमूवर डाला, नेल पॉलिश रिमूवर डाला, तो ये इवेपोरेट करेगा। वैसे ही वॉलेट, वॉलेटाइल होते हैं ज़्यादा नेचर में, ठीक है। पानी डालोगे वो कम वॉलेटाइल होता है, पेट्रोल डालोगे या नेल पॉलिश रिमूवर डालोगे, थिनर डालोगे, वो ज़्यादा वॉलेटाइल होता है। वॉलेटाइल अगर ज़्यादा होगा तो EVAPORATION भी ज़्यादा होगा, और EVAPORATION अगर हो गया, EVAPORATION हो गया तो क्या होगा, COOLING EFFECT होगा, आपकी पाम को ठंडा ठंडा लगेगा। After a hot sunny day, people sprinkle water on the roof or open ground because the large latent heat of vaporization of water help to cool the hot surface. ये पहले के लोग भी करा करते थे, अब भी कुछ लोग करते हैं। आप अपनी छत पे गरम गरम, अपनी छत पे जो गरम हो चुकी है, पूरे दिन इसे धूप ने तपाया है, ठीक है, सन रेज इस पे पड़ी है, तो ये तप जाती है। अगर आप इस पे वाटर डालोगे, या आप ग्राउंड पे भी आपने देखा होगा, अगर हम डालते हैं तो क्या होता है, इसमें से हीट निकलती हुई हमें उस वक्त भी महसूस होती है, पर ये सरफेस को ठंडा करती है, ये सरफेस को ठंडा करती है क्योंकि EVAPORATION होता है। पानी आप इसमें डालोगे तो पानी भाप बनने की कोशिश करेगा, भाप बनेगा तो इसके सरफेस से क्या करेगा, हीट को उठा के ले जाएगा अपने संग, तो ये COOLING EFFECT आएगा, है ना। तो एक इसका ये एग्जांपल है, why should we wear cotton clothes in summer. एक तो ये क्वेश्चन आपसे डायरेक्ट पूछा जाता है, पहले ये बताने से बढ़िया मैं एक और चीज बता दूं। एक अर्दन पॉट का एग्जांपल इसमें आता है जिसको मटका बोलते हैं, ठीक है, मटका। मटके में पानी कैसे ठंडा रहता है, कोई ये फ्रिज तो है नहीं, तो इसका एक रीजन है EVAPORATION. क्या होता है, मटके में बहुत छोटे छोटे पोर्स होते हैं, बहुत छोटे छोटे, जिससे कि पानी इससे बहुत छोटी मात्रा में, बहुत कम मात्रा में बाहर हमेशा रहता ही रहता है, हमेशा निकलता रहता है हमेशा। और आपको पता है जब ये पानी यहाँ पे आ जाएगा सरफेस पे तो अब ये क्या होगा, एवेपोरेट होगा। जैसे ही एवेपोरेट होता है तो आपको पता है जब ये वाटर ड्रॉप्स, जो ये छोटी छोटी टिनी वाटर ड्रॉप्स हैं, जब ये वेपर्स बनेंगे तो ये क्या करेंगे, COOLING EFFECT छोड़ेंगे इस सरफेस पे। तो आप कभी भी मटके के सरफेस को हाथ लगाना, ये ठंडा होगा, और इसके ठंडा होने की वजह से अंदर जो पानी है वो भी ठंडा रहता है, वो भी कोल्ड रहता है। तो सारी बात किस पे आ गई, EVAPORATION पे, EVAPORATION पे। और EVAPORATION भी क्या, लेटेंट हीट को लेकर उड़ता है, सीधी सी बात है ये, तभी वो कोल्ड, अ, COOLING EFFECT देता है। एक तो ये एग्जाम्पल, एक आप स्वेट का एग्जाम्पल ले सकते हो, जैसे कि एक, एक आप बैठे हो यहाँ पर और एक आपका फ्रेंड आया बाहर से पसीने पसीने, पंखा चल रहा है, तो ये पंखा आपको इतनी ठंडक नहीं देगा जितने की आपकी फ्रेंड को देगा, ठीक है, क्योंकि उसको स्वेट है, और वो जो स्वेट है जब वो उसकी बॉडी से वेपर्स बनेगा इस पंखे की हवा की वजह से, या फिर कैसे भी EVAPORATION तो होना ही है, जब वो उड़ेगा तो जब वो उड़ेगा तो उसकी बॉडी की हीट एब्जॉर्ब करके उठे, उड़ेगा, वेपर्स बनेगा, तो उसको COOLING EFFECT लगेगा, तो उसको थोड़ा ठंडा ठंडा लगेगा। तो ये बात है। During the summer we, uh, perspire more because of mechanism of our body which keeps us cool. तो इधर एक वर्ड है, आप देखो, परस्पायर, परस्पायर मतलब स्वेटिंग, सीधा सा इसका मतलब है स्वेटिंग, ठीक है। हमारी बॉडी का मैकेनिज्म होता है कि हमारी बॉडी का टेम्परेचर, अ, बैलेंस करने के लिए हमारी बॉडी स्वेट करती है, और जब ये स्वेट करती है तो मैं इसको, आप खुद पढ़ लेना, मैं इसको शॉर्ट में बता देता हूँ। जब वो स्वेट करती है तो हमें अपनी बॉडी पे, देखो कपड़े तो हमने पहने ही होते हैं, कपड़े हमें पहनने ही है, तो समर में हमें ऐसे कपड़े पहनने चाहिए कि जो उस स्वेट को हमारी बॉडी से लेकर एनवायरनमेंट में एक्सपोज करें, ठीक है। तो कॉटन क्लोथ्स की एक खास बात होती है कि वो हमारे स्वेट को एब्जॉर्ब करता है अपने अंदर, और अपने अंदर एब्जॉर्ब करके वो एनवायरनमेंट में एक्सपोज करता है, और एनवायरनमेंट में जब वो एक्सपोज करेगा तो वो जल्दी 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 इवेपोरेट होगा, और इवेपोरेट होगा और हमें क्या देगा, COOLING EFFECT देगा, ठीक है। अगर आप एक पॉलिएस्टर का कपड़ा पहन लो या एक सिल्क का कपड़ा पहन लो, ठीक है, तो वो आपके पसीनों को एब्जॉर्ब नहीं करेगा, और एब्जॉर्ब नहीं करेगा तो आपका पसीना अंदर ही रहेगा, वो एवेपोरेट इतनी जल्दी नहीं हो पाएगा और आपको प्रॉब्लम देगा, आपको गर्मी करेगा। इसलिए कॉटन क्लोथ प्रेफरेबल होते हैं समर में आ, बाकी किसी अन्य क्लोथ्स के ऊपर, ठीक है। तो ये आपको एक तो ये वाला एग्जाम्पल, एक डेजर्ट कूलर वाला एग्जाम्पल, एक ये मटके का एग्जाम्पल, एक पसीने वाला जो एग्जाम्पल, ये स्वेट वाला, ठीक है। ये ऐसे ही क्या होता है, ऐसे ही मैं एक एग्जाम्पल आपको बताता हूँ। लोग क्या होता है, गर्मियों में चंदन माथे पे आपने देखा होगा, चंदन का लेप लगा के रखते हैं, ठीक है, और कहते हैं चंदन क्या करता है, कूल करता है। ऐसा कुछ भी नहीं है, चंदन कोई कूल नहीं करता। अगर अगर आपको चंदन की ये प्रॉपर्टी लग रही है तो ये बिल्कुल गलत है, ये सिर्फ EVAPORATION के चक्कर में हो रहा है, ठीक है। चंदन के आप कीचड़ लगा लो तो भी वो कूल करेगा। तो इसका मतलब जानवरों को आपने देखा होगा कि कीचड़ में ज्यादा नहाना पसंद करते हैं पानी में, ठीक है। तो कीचड़ में वो इसलिए नहाना पसंद करते हैं क्योंकि अगर एक जानवर पानी में अगर कूदा और पानी से बाहर निकलेगा तो तब तक उसे ठंडा लगेगा जब तक वो पानी इवेपोरेट नहीं हो रहा। जैसे ही पानी इवेपोरेट हो गया, सारा पानी भाप बन गया, तो अब उसको COOLING EFFECT नहीं आएगा। तो जानवर क्या करते हैं, चालाकी करते हैं, वो नाली में कूद जाते हैं। नाली में कूदने पे कीचड़ चिपक जाता है और वो कीचड़ उनके बॉडी पे ज्यादा देर रहता है, बहुत देर में सूखता है। तो वो देर में सूखना उनको तब तक ठंडा लगता रहता है और हम उन्हें समझते हैं कि वो कीचड़ में कूद गई हो गया, नहीं, ये उनके दिमाग का है, उन, उन्होंने साइंस पढ़ रखी है, ये समझ लो आप। ऐसे ही अगर हम अपने इधर माथे पे चंदन लगाते हैं तो चंदन क्या होता है, जैसे ही हमारे पसीने की ड्रॉप आती है तो वो स्प्रेड हो जाती है, वो स्प्रेड हो जाती है और वो देर में धीरे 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 सूखती रहती है। ऐसे ही पसीना आता रहता है, धीरे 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 सूखता रहता है। तो चंदन के लेप की वजह से जो EVAPORATION है वो स्लो भी हो जाता है और क्या होता है उसका सरफेस वो धीरे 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 इवेपोरेट भी करता रहता है, इसलिए हमें COOLING EFFECT आता है। वरना आपका पसीना आएगा, ड्रॉप आएगी और वो गिर जाएगी, होल्ड नहीं होगी। बेसिकली होल्ड करने की प्रोसेस ये चंदन कर रहा है, ये आप समझ लो, ठीक है। तो ये था आपके पास आ, ये last video, second last video. इसके बाद मैं एनसीईआरटी के कुछ क्वेश्चंस का वीडियो डालूंगा। ऑलमोस्ट ये चैप्टर फिनिश है, अब आप इसके नोट्स बड़े आराम से बता, बना सकते हैं। और अगर आपको कोई डाउट है तो आप मेरे को eight two double six nine two seven five nine two पर कांटेक्ट करके कुछ भी पूछ सकते हैं, किसी बुक के बारे में कुछ भी। Okay, thank you, have a nice day. और इस वीडियो को शेयर जरूर कर दें, सब्सक्राइब जरूर कर दें। Okay, tata, bye bye.